नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में जो खबर आपको बताने जा रहा हूं उस खबर को सुनकर आप भी शायद ये मानेंगे कि अगर प्रधानमंत्री मोदी में न्यूनतम नैतिकता भी है, सियासी आचरण का न्यूनतम पैमाना भी अगर उनके भीतर कोई है, तो उन्हें अपनी सरकार से, अपने मंत्रिमंडल से Ajay Mishra Teni को कान पकड़ के बाहर करना चाहिए तत्काल प्रभाव से। उस टेनी को जिसका बेटा Lakhimpur Kheri कांड का मुख्य आरोपी है, साजिश करता है, विलन है, किसानों पर गाड़ियां चढ़ाने का आरोपी है, सलाखों के पीछे। लेकिन ये बातें तो बीते ढाई महीनों से हो रही है। आज ऐसी बात क्या हुई जो मैं जिक्र कर रहा हूं? जी हां, कल Lakhimpur Kheri कोर्ट में उसी यूपी पुलिस ने, उसी यूपी पुलिस की SIT ने Lakhimpur Kheri कांड के बारे में कहा है कि यह घटना लापरवाही से गाड़ी चलाने का मामला नहीं है, उपेक्षापूर्वक ड्राइविंग का मामला नहीं है, बल्कि साजिशन किसानों की हत्या और हत्या की कोशिश का मामला है। यह उसी यूपी पुलिस की SIT ने कहा है जिस पुलिस पर लगातार आरोप लगे कि पुलिस, SIT, यूपी सरकार केंद्रीय मंत्री के बेटे को बचाने की कोशिश कर रही है। लगातार सुप्रीम कोर्ट से फटकार पड़ती रही और उसी का नतीजा हुआ SIT की टीम का पुनर्गठन हुआ। और उसके बाद SIT ने कल कोर्ट में क्या कहा आप सुनिए, और क्यों कहना पड़ा यूपी की SIT को यह भी सुनिए, और साथ में ये क्या प्रधानमंत्री में अभी भी इतनी भी नैतिकता नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में SIT की इस रिपोर्ट के बाद Ajay Mishra Teni को कान पकड़ के अपनी सरकार से बाहर करे। तो सुनिए क्या कहा है। कल SIT के आईओ विद्याराम दिवाकर की तरफ से Lakhimpur Kheri के सीजेएम कोर्ट में कहा गया, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के कोर्ट में, इन्वर्टेड कोमा में सुनिए जो आईओ की तरफ से कहा गया, जांच से साफ हुआ कि लापरवाही और उपेक्षापूर्वक गा, गाड़ी चलाते हुए जान लेने की दुर्घटना का मामला नहीं है, क्योंकि यही कहा जा रहा था लगातार। यह सोची समझी साजिश के चलते भीड़ को कुचलने, हत्या करने और हत्या के प्रयास के साथ अंग भंग का मामला है। यह आईओ की तरफ से कहा गया, SIT के आईओ की तरफ से। इसलिए केस को बदलते हुए हत्या और हत्या के प्रयास के साथ अंग भंग करने की धाराएं लगाई जानी चाहिए। मतलब साफ है कि SIT ने मान लिया कि साजिश थी, जो कुछ हुआ तीन अक्टूबर को वो जानबूझकर हुआ, कुचलने के लिए हुआ, मारने के लिए हुआ, सबक सिखाने के लिए हुआ, यह कोई लापरवाही से ड्राइविंग का मामला नहीं था, ये आईओ ने कहा। फिर आगे सुनिए, आईओ ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा कि एक्सीडेंटल केस से जुड़ी धाराओं को हटाया जा रहा है, क्योंकि इसको एक्सीडेंट बताकर बचने की कोशिशें हो रही थी। एक्सीडेंट में होता है, अगर गाड़ी से एक्सीडेंट होता है, मौत भी हो जाती है तो बंदे को, ड्राइवर को जमानत मिल जाती है थाने से। तो एक्सीडेंटल केस की धाराएं हटाई गई, हटाने की बात कही अपनी रिपोर्ट में SIT ने, और साथ में SIT ने अब धारा 307 हत्या की कोशिश होता है, 326, 147, 148, 149, 120 बी जो साजिश समेत कई धाराओं में इन सब की रिमांड मांगी है। तेरह वो आरोपी जो सलाखों के पीछे हैं, जिनकी पेशी आज यानी मंगलवार को Lakhimpur Kheri कोर्ट में होनी है। अब यह नौबत कैसे आई, बड़ा दिलचस्प है। और यह नौबत आई उससे पहले क्या-क्या कहा गया। Ajay Mishra Teni ने, जिनका बेटा Ashish Mishra है, Ajay Mishra Teni का एक बयान कई बार मीडिया में उसी वक्त आया था जब कहा था कि अगर सबूत मिल, <coughs> मिल जाए मेरे बेटे की मौजूदगी का, कोई वीडियो सबूत या ऐसा कोई सबूत कि मेरे बेटे ने गाड़ियां चढ़ाई, तो मैं चैलेंज करता हूं, अगर एक भी सबूत ऐसा आया तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा, मैं मंत्री पद से इस्तीफा दे दूंगा। सब कुछ बड़ी बड़ी बातें कही। अब इससे बड़ा सबूत क्या चाहिए Ajay Mishra Teni को और उनके अभिभावक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कि SIT का आईओ जांच अधिकारी कोर्ट में रिपोर्ट में कह रहा है कि यह साजिश का मामला था, यह लापरवाही से ड्राइविंग का मामला नहीं था। तो क्या अब Ajay Mishra Teni को इस्तीफा नहीं देना चाहिए? तो ये इतने पतित होते हैं ये लोग, खुद इस्तीफा नहीं देंगे। तो सवाल प्रधानमंत्री मोदी से है, क्या प्रधानमंत्री को कान पकड़कर इस मंत्री को अपनी सरकार से बाहर नहीं करना चाहिए? क्या आपको लगता है ऐसा होगा? इंतजार करना चाहिए। अब पूरे मामले पर आते हैं। Lakhimpur Kheri कांड में जब जांच यूपी पुलिस कर रही थी, SIT कर रही थी, उस जांच पर सुप्रीम कोर्ट की हर सुनवाई में सवाल उठे। SIT की जांच की बात भी तब आई जब सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई चौथे पांचवें दिन, घटना के चौथे पांचवें दिन एक पीआईएल के बाद स्वतः संज्ञान लेते हुए, और बार-बार पेशी के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने जांच पर न सिर्फ सवाल उठाए बल्कि साफ-साफ कहा आपकी जांच पर हमें भरोसा नहीं है। यहां तक कि एक सदस्य की जो जुडिशियल इंक्वायरी के लिए न्यायिक आयोग बनाया यूपी सरकार ने, उसे भी खारिज किया कि हमें उस पर भी भरोसा नहीं है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज राकेश कुमार जैन को की निगरानी में SIT के गठन के आदेश दिए, जिसमें तीन ऐसे आईपीएस अधिकारी को शामिल किया गया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार-बार कह रहा था दूसरे राज्यों के अधिकारियों को शामिल करिए, क्योंकि अधिकारियों के निष्ठा पर भी सवाल है। लोकल डीआईजी, लोकल अधिकारी, लोकल आईओ, लोकल सारे अधिकारी, उनके तार कहां से जुड़े हो सकते हैं, यह आशंका सुप्रीम कोर्ट को थी। तो तीन आईपीएस अधिकारी, आईजी पद्मा चौहान, पद्मजा चौहान, प्रीतिंदर सिंह और एसबी शिरोडकर, तीन आईपीएस अधिकारियों की के नेतृत्व में SIT का गठन हुआ सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर। ये तीनों अधिकारी और पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के जो रिटायर्ड जज है राकेश कुमार जैन, जिनकी निगरानी में जांच हो रही है, इन्होंने दौरा भी किया मौका वारदात का 25 नवंबर को। उसके बाद रिक्रिएशन खुद किया, करवाया नए ढंग से, ताकि जांच के नतीजे पर पहुंचे। और उसी का नतीजा ये हुआ कि SIT को कोर्ट में कहना पड़ा कि ये साजिश का मामला है, ये जानबूझकर भीड़ को कुचलने का मामला है, ये हत्या और हत्या के प्रयास का मामला है, इसलिए इसे यह नहीं कहा जा सकता कि उपेक्षापूर्वक गाड़ी चलाते हुए कोई दुर्घटना हुई। ये SIT ने कहा। अब सवाल यह उठता है कि यहां से सरकार की क्या जिम्मेदारी है। सरकार मतलब केंद्र सरकार की, क्योंकि मंत्री पुत्र का बेटा यहां है। मंत्री ने बार-बार कहा कि मेरे बेटे की मौजूदगी का कोई एक वीडियो दिखा दीजिए। वीडियो कहां से दिखेगा मौजूदगी का? जिस ढंग से गाड़ियों, गाड़ियों, अ, अ, का काफिला जिस रफ्तार से चला, उसमें जब कोई सबूत ही वो ऐसा नहीं दिख रहा है कि वीडियो में मंत्री पुत्र वहां है या नहीं। लेकिन सवाल बार-बार मंत्री से ये पूछा गया, आप ये सबूत दिखा दीजिए कि 2 बजे से 3:30 बजे के बीच 3 अक्टूबर को जब ये घटना हुई, जब रौंदा गया, तो आपका बेटा उस दंगल में था जिसका जिक्र कर रहे हैं, या जो दंगल आप और आपका बेटा करा रहे थे, तो उसका भी कोई वीडियो नहीं है। अगर मंत्री कह रहा था कि उसका बेटा दंगल में मौजूद था, मौका वारदात पर नहीं था, उसका वीडियो होना चाहिए, क्योंकि वहां कई कैमरे मंत्री के आयोजन में, मंत्री पुत्र की तरफ से जो आयोजन था उसमें थे, तो सबूत नहीं मिला वहां मौजूदगी का, दंगल में मौजूदगी का। लेकिन यहां कई गवाह मिले, चश्मदीद मिले, वो सब मिले जो शिकार होकर बच गए, जिसमें एक तेजिंदर सिंह विर्क भी शामिल है, जिनका जिक्र मैंने पहले भी किया, उनका एक वीडियो मैंने उनसे संवाद करके दिखाया था। जो उन गाड़ियों के काफिले में सबसे आगे जो लोग चल रहे थे उसमें तेजिंदर सिंह विर्क थे, उनके साथ उनके 3 और साथी थे, वो सभी हादसे के शिकार हुए, हादसे नहीं मतलब कुचले जाने के शिकार हुए, गाड़ियों की चपेट में आए, बाल बाल बचे। उनके 2 साथियों का एक वीडियो मैंने मेरे ख्याल से 3 दिन पहले, अ, अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया। तेजिंदर सिंह विर्क से भी मैंने बात की थी, आज भी अभी भी मैंने तेजिंदर सिंह विर्क से बात की है, तो उन्होंने एक वीडियो भेजा है, उनका वीडियो मैं दिखाता और सुनाता हूं। उससे पहले आपको यह बताऊं कि जो 3 गवाह जिंदा हैं, बच गए, तेजिंदर विर्क और उनके साथियों के, उनका अभी तक 164 में मजिस्ट्रेट के सा-, के, की मौजूदगी में जो बयान दर्ज किया जाना चाहिए वो नहीं हुआ है। सुप्रीम कोर्ट की फटकार के महीने भर से ज्यादा हो गए, तब भी इसी से समझिए सरकार का क्या रवैया था SIT का। लेकिन चलिए, देर आए दुरुस्त आए, ये कहा जा सकता है कि पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट की फटकार और सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित SIT और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो जिम्मेदारी दी गई पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज राकेश कुमार जैन, उनके निगरानी में SIT कम से कम इस नतीजे पर तो पहुंची। लेकिन SIT जहां पहुंची, इस ये बात Lakhimpur Kheri के किसान, वो चश्मदीद जिन्होंने सब कुछ देखा, जो मौके पर मौजूद थे, जो बाल बाल बच गए या शिकार हुए, उन सब ने बार बार कहा, हजार बार कहा, लेकिन उसे मना किया जाता रहा कि ऐसी कोई बात नहीं, मंत्री पुत्र था नहीं, और उनकी गाड़ियों पर किसानों ने हमले कर दिए, जान बचाकर भाग रहे थे। भागने की कोशिश में गाड़ी बेकाबू हो गई, उसी में दो चार लोग चपेट में आ गए। उसके लिए वो गुनाहगार नहीं थे, गुनाहगार वो थे जो किसान उन गाड़ियों को खदेड़ रहे थे या गाड़ियों पर हमला कर रहे थे। उस पर कई वीडियो में मैं जिक्र कर चुका हूं। गाड़ियों की रफ्तार, गाड़ियों से कुचला जाना, मौका वारदात पर वहीं घटनास्थल पर चार किसानों का बुरी तरह से कुचला जाना, उनकी मौत होना, उसके बाद की घटना, उसके बाद की प्रतिक्रिया पर बहुत बातें हो चुकी है। लेकिन सवाल यही उठता है कि क्या प्रधानमंत्री मोदी अब भी न्यूनतम नैतिकता दिखाते हुए, न्यूनतम इसलिए क्योंकि नैतिकता की अपेक्षा करना सरकार से, सरकार के मुखिया से बेमानी होगा। पचासों ऐसी मिसालें हैं, लेकिन कम से कम अब जब SIT ने कहा है कि साजिश थी, तो सरकार से, सरकार मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से यह अपेक्षा एक बार फिर की जा सकती है कि कम से कम अब Ajay Mishra Teni को कुर्सी से बेदखल करें। किसान ये मांग लगातार करते रहे, Lakhimpur Kheri भी के किसान भी, संयुक्त मोर्चे के किसान भी, यहां तक कि Ajay Mishra Teni की गिरफ्तारी की बात करते रहे, तो गिरफ्तारी तो दूर, बर्खास्तगी ही नहीं हुई। तो अब ये जो मामला है, इस मामले में अदालत में सुनवाई होगी। आज उनसे उन तेरह आरोपियों को रिमांड पर लेने की बात आ, कर सकती है SIT. वो जो आरोपी हैं उसमें Ashish Mishra उर्फ मोनू मिश्रा, लवकुश पुत्र रामकिशोरी, आशीष पांडे, शेखर भारती, अंकित दास, लतीफ, शिशुपाल, नंदन सिंह, सत्यम त्रिपाठी, सुमित जायसवाल, धर्मेंद्र बंजारा, ये सब उनके दोस्त कहें, उनके गैंग के सदस्य कहें, उनके करीबी कहें, वो लोग जो उन तीन गाड़ियों में थे। पहली गाड़ी थार, दूसरी गाड़ी फॉर्च्यूनर, तीसरी गाड़ी स्कॉर्पियो। अब उसमें एक मैं देख रहा हूं अमर उजाला और हिंदुस्तान के हवाले से जो खबरें हैं, उसमें एक प्रदीप कुमार सहायक सहायक अभियोजन अधिकारी हैं, उन्होंने कहा विवेचना के दौरान आरोपियों के खिलाफ सामान्य आशय से जानलेवा हमला करने, घातक हथियारों से गंभीर चोटें पहुंचाने और लाइसेंसी हथियारों का दुरुपयोग करने का भी अपराध पाया गया है। उस समय असलहे भी मिले थे, खोखे भी मिले थे, इस्तेमाल की हुई गोलियां भी मिली थी। इसलिए विवेचक ने रिमांड में आरोपियों के खिलाफ इन अपराधों की धाराएं बढ़ाने की अर्जी कोर्ट में दी है, जिस पर सीजेएम ने 14 दिसंबर को सभी आरोपियों को जेल से तलब किया है। तो ये तो आईओ की बात है जो आईओ ने कोर्ट में कही। अब हमें इंतजार करना पड़ेगा प्रधानमंत्री मोदी के फैसले का। फिलहाल कोर्ट में सुनवाई है, सुप्रीम कोर्ट की निगरानी है, SIT का जिक्र मैं कर ही चुका हूं। तो उम्मीद कर सकते हैं कि उन किसानों को इंसाफ मिलेगा और Ashish Mishra और उसके गैंग के वो सदस्य जो गुनहगार हैं गाड़ियों से किसानों को कुचलने के, उन्हें उनका सही इलाज होगा, उन्हें वो सजा मिलेगी जिस सजा के वो हकदार हैं। फिलहाल इस वीडियो को दोस्तों खत्म करने से पहले ये बता दूं कि लगातार मैं किसानों के कवरेज के लिए मैं दिल्ली में था, सभी बॉर्डर की तस्वीरें लगातार आपको दिखाया और अपने लाखों लोगों ने सराहा। इसके लिए आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया और आप सबको हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं कि आप लोगों ने इतनी हौसला अफजाई की, जिसका नतीजा ये हुआ कि आज मेरा यूट्यूब चैनल 20 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाला यूट्यूब चैनल है। लेकिन फिर भी आपसे एक अपील कि अगर आप में से जिन लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें ताकि मेरी बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। फिलहाल नमस्कार।